Hello friends, welcome to everyone in my YouTube channel Networking Tiger. So इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ad value के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ देखेंगे कि ad value होता क्या है। एडी स्टैंड फॉर हमारे पास क्या है, administrative distance. ओके, तो ये जो Routing में होता है एडी, आपने सुना होगा कि रिप का ad value 120 है, EIGRP मतलब इंटरनल EIGRP का जो ad value है वो इतना है, एक्सटर्नल EIGRP का ad value है जो इतना है, स्टैटिक Routing का जो ad value है वो इतना है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि ad value है क्या, ये किस चीज को डिफाइन करता है Routing में। ओके, एंड उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि कौन से Routing प्रोटोकॉल की कौन सी ad value है, मतलब स्टैटिक Routing की कितनी ad value है, रिप की कितनी ad value है, ओएसपीएफ की कितनी ad value है। इन सब चीजों पे हमें डिस्कस करना है इस वीडियो में। ओके, सो आपको ये वीडियो एंड तक देखना है। एंड आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए इस चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए फ्रेंड्स फिर स्टार्ट करते हैं। सो एडी स्टैंड फॉर क्या होता है हमारे पास, एडी है administrative distance. AD stand for administrative distance. So AD हमारा क्या डिफाइन करता है, it is define the trustworthiness of the routing protocol और priority of the routing protocol. इसका मतलब क्या है, ad value होता है वो ये डिफाइन करता है कि कौन सा जो Routing प्रोटोकॉल है वो आपका बेस्ट है। जैसे आपके पास मल्टीपल Routing है, आपके पास रिप प्रोटोकॉल है, EIGRP protocol है, बीजीपी प्रोटोकॉल है, ओएसपीएफ प्रोटोकॉल है। अब अगर कोई आपसे पूछता है कि इन चारों में से सबसे बेस्ट कौन सा Routing प्रोटोकॉल है, तो आप कैसे बताओगे? With the help of ad value. Okay, कैसे बताओगे? ad value के हिसाब से। जिस प्रोटोकॉल का जो ad value है वो सबसे कम होगा, वो प्रोटोकॉल जो होगा वो सबसे बेस्ट होगा। आया समझ में? जिस Routing प्रोटोकॉल का ad value जितना कम होगा वो Routing प्रोटोकॉल क्या होगा, सबसे बेस्ट होगा। देखो मैं आपको एक सिनेरियो के थ्रू समझाता हूं जिससे कि आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा। सो, यहाँ पे हम बात करते हैं ad value की। ad value है क्या? जैसे कि हमारे पास मान लो ये जो है दो राउटर हैं और वो आपस में क्या है, कनेक्टेड है, इनको हमने कनेक्ट कर दिया। अब राउटर के इस वाले पोर्ट पे एक नेटवर्क चल रहा है, कौन सा है, मान लो 192.168.1.0/24। ओके, इस साइड ये वाला नेटवर्क रन हो रहा है और इस वाले राउटर के इस साइड कौन सा नेटवर्क हमारे पास रन हो रहा है, 192.168.2.0/24। ओके, ये हमारा R1 है और ये हमारे पास क्या है, ये हमारा R2 है।
अब बात करते हैं यहाँ पे कि जैसे ही मान लो इन दोनों राउटर पे हमने कोई Routing प्रोटोकॉल कॉन्फ़िगर कर रखा है, क्योंकि जब हमें इस नेटवर्क को यहाँ इस राउटर पे एडवर्टाइज करना है और इस वाले नेटवर्क को इस राउटर पे एडवर्टाइज करना है, तो हमें यहाँ पे कोई Routing प्रोटोकॉल को क्या है कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा या हमें स्टैटिक राउटिंग करनी पड़ेगी। ओके, अगर मैं चाहता हूं कि यहां से बैठ के मैं इस वाले नेटवर्क से कम्युनिकेट कर पाऊं तो यहां पे हमें क्या करना पड़ेगा, कोई Routing प्रोटोकॉल को कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, क्योंकि R2 को यहां तक जाने के लिए रूट नहीं पता होगा, सेम R1 को इस नेटवर्क तक जाने के लिए रूट नहीं है पता, तो उसे हमें बताना पड़ेगा। या तो हम Routing प्रोटोकॉल कॉन्फ़िगर करें यहाँ पे, जैसे RIP, OSPF, EIGRP, BGP, या फिर स्टैटिक राउटिंग या डिफॉल्ट राउटिंग करें यहाँ पे, ठीक है। लेकिन मान लो अगर इस राउटर पे हमने रिप भी कॉन्फ़िगर कर दिया, ओके, सेम इस राउटर पे भी रिप कॉन्फ़िगर है, routing information protocol, RIP stand for routing information protocol, और इस राउटर पे हमने EIGRP को कॉन्फ़िगर कर दिया, ठीक है, EIGRP भी हमने कॉन्फ़िगर कर दिया। EIGRP stand for enhance interior gateway routing protocol, okay, EIGRP stand for enhance interior gateway routing protocol. Same इस राउटर पे भी हमने EIGRP को कॉन्फ़िगर कर दिया, ओके। अब हमने इस पे क्या किया, स्टैटिक राउटिंग भी कॉन्फ़िगर किया, मतलब इन नेटवर्क को हमने रिप से भी एडवर्टाइज करवाया, EIGRP से, और स्टैटिक राउटिंग भी कॉन्फ़िगर कर दिया, तो स्टैटिक राउटिंग से भी, या इसको हम स्टैटिक रूट भी बोल सकते हैं, तो स्टैटिक राउटिंग हमने कॉन्फ़िगर कर दिया इस राउटर में, सेम इस राउटर में भी हमने स्टैटिक राउटिंग कॉन्फ़िगर कर दिया। अब ये राउटर जो है इन नेटवर्क को किस प्रोटोकॉल की हेल्प से एडवर्टाइज करेगा, मतलब ये जो राउटर है इस पे तीन जो प्रोटोकॉल है वो रन हो रहे हैं, एक रिप, EIGRP और स्टैटिक राउटिंग। तो R1 जो है वो किस Routing प्रोटोकॉल की हेल्प से इस नेटवर्क को आगे एडवर्टाइज करेगा, क्योंकि इसके पास तीन Routing प्रोटोकॉल हैं या तीन राउटिंग यहाँ पे कॉन्फ़िगर हैं, रिप, EIGRP और स्टैटिक राउटिंग, ठीक है। डायनेमिक राउटिंग के दो प्रोटोकॉल कॉन्फ़िगर हैं और स्टैटिक राउटिंग भी हमारे पास क्या है, कॉन्फ़िगर है। तो अब ये जो R1 है वो किस Routing प्रोटोकॉल की हेल्प से क्या करेगा, अपने नेटवर्क को एडवर्टाइज करेगा। तो जिस Routing प्रोटोकॉल की AD value सबसे लोवेस्ट होगी वो Routing प्रोटोकॉल आपके लिए बेस्ट होगा, और जो राउटर है वो उसके अकॉर्डिंग ही नेटवर्क को क्या करेगा, एडवर्टाइज करेगा। मतलब उस प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग, जैसे ये EIGRP, अगर मान लो EIGRP का AD value कम है रिप से, तो EIGRP protocol की हेल्प से इस नेटवर्क को क्या करेगा, एडवर्टाइज करेगा, ठीक है। सो इस सिचुएशन में सबसे कम AD value जो है वो है आपकी स्टैटिक राउटिंग की। तो स्टैटिक राउटिंग की जो AD value होती है वो होती है 1। तो ये जो रूट है, आप जब चेक करोगे इन दोनों की राउटिंग टेबल R1 और R2 की, तो आपको ये जो नेटवर्क दिखाएंगे वो किस राउटिंग से दिखाएंगे, स्टैटिक राउटिंग से।
ना यहाँ पे रिप से वो एडवर्टाइज करेगा, ना ही EIGRP से एडवर्टाइज करेगा, क्योंकि रिप का AD value हायर है कंपेयर टू स्टैटिक राउटिंग से। सेम EIGRP का जो AD value है वो भी हाई है कंपेयर टू स्टैटिक राउटिंग के। तो जिस राउटिंग प्रोटोकॉल का AD value जितना कम होगा वो हमारे लिए उतना बेस्ट होगा और राउटर उसको ही प्रेफरेबल करेगा। ठीक है, आया समझ में? तो AD value क्या डिफाइन करता है? ट्रस्ट वर्थनेस या priority of the routing protocol, कि आपने जो राउटिंग प्रोटोकॉल कॉन्फ़िगर कर रखा है वो आपके लिए कितना ट्रस्टेबल है, कितना आप उस पर ट्रस्ट कर सकते हो, कितना बेस्ट है। तो AD value यही डिफाइन करता है कि कौन सा राउटिंग प्रोटोकॉल आपके लिए कितना बेस्ट है, और जिसका सबसे लोएस्ट AD value होगा वो आपके लिए सबसे बेस्ट होगा। तो AD value की जो रेंज होती है वो कितनी होती है? Zero to two five five. Okay, तो मतलब अगर किसी राउटिंग प्रोटोकॉल का जो AD value zero है तो वो आपके लिए सबसे बेस्ट है। स्टैटिक राउटिंग का बाय डिफॉल्ट वन होता है, बाकी आप चेंज भी कर सकते हो। ओके, स्टैटिक राउटिंग का। ओके, बाकी बात आपके पास बीजीपी आता है, EIGRP आता है, इन सबके AD value मैंने लिख रखी है, मैं आप, आगे आपको बताऊंगा। सो AD value जिस राउटिंग प्रोटोकॉल का सबसे लोएस्ट होगा वो राउटिंग प्रोटोकॉल आपके लिए बेस्ट होगा और राउटर जो है वो इसको ही प्रेफरेबल करेगा। आया समझ में? तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है, AD stand for administrative distance. It define the trustworthiness of the routing protocol और priority of the routing protocol. Okay, if the router has a multiple routing protocols with the same destination network, जैसे कि अभी हमने सिनेरियो में समझा हुआ है, है ना, तो the routers will select the routing protocols based on the administrative distance. The lowest value gets the first preference to forward the packets. जिस राउटिंग प्रोटोकॉल का या जिस राउटिंग का सबसे लोएस्ट AD value होगा, राउटर जो है वो उसको ही प्रेफरेबल करेगा और उस राउटिंग प्रोटोकॉल की हेल्प से अपने नेटवर्क को है जो एडवर्टाइज करेगा अपने नेबर्स के साथ। ओके, अब यहाँ पे देखो एक सिनेरियो और है, ऐसा नहीं है कि आपने इस राउटर पे, यहाँ पे मैं इसको, ऐसा नहीं है कि आपने R1 पे स्टैटिक राउटिंग को कॉन्फ़िगर कर रखा है और R2 पे स्टैटिक राउटिंग कॉन्फ़िगर किया नहीं है। तो ऐसा नहीं कि हमेशा ये स्टैटिक राउटिंग से ही अपने नेटवर्क को एडवर्टाइज करेगा। अगर यहाँ पे EIGRP इस साइड भी कॉन्फ़िगर है, EIGRP इस साइड भी कॉन्फ़िगर है, फिर वो किससे एडवर्टाइज करेगा? EIGRP का, क्योंकि आपने स्टैटिक राउटिंग जो है इस साइड कॉन्फ़िगर कर रखी है, R1 side, R2 side तो नहीं कर रखी है ना कॉन्फ़िगर। जिस राउटिंग प्रोटोकॉल को आप बेस्ट मानते हो, लेकिन वो दोनों राउटिंग प्रोटोकॉल जो है वो दोनों राउटर पे कॉन्फ़िगर होना चाहिए। ओके, ऐसे नहीं कि स्टैटिक राउटिंग का AD value वन होता है, सो आपने इस साइड स्टैटिक राउटिंग कॉन्फ़िगर कर दिया और यहाँ पे किया ही नहीं है, तो स्टैटिक राउटिंग से एडवर्टाइज नहीं होंगे नेटवर्क जो है वो किससे एडवर्टाइज होगा? फिर EIGRP से, क्योंकि EIGRP का लोएस्ट AD value है कंपेयर टू रिप के, क्योंकि EIGRP आपने दोनों साइड कॉन्फ़िगर भी कर रखा है। ओके, सो ये आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपको दोनों राउटर या जितने भी आपके पास मल्टीपल राउटर हैं, मल्टीपल राउटर में जो Routing प्रोटोकॉल है या Routing जो है वो आपको कॉन्फ़िगर करनी पड़ेगी। सो ये ad value की डेफिनेशन थी कि ad value हमारे पास होता क्या है और ये क्या डिफाइन करता है। अब हम देखते हैं कि कौन से Routing प्रोटोकॉल की कितनी ad value होती है। सो यहाँ पे Routing प्रोटोकॉल और administrative distance, AD stand for administrative distance. तो जो हमारे पास डायरेक्टली कनेक्टेड होता है, मतलब जो राउटर से डायरेक्टली कनेक्टेड है, तो वो तो यार अपने लिए सबसे बेस्ट ही है, तो उसका जो ad value होता है वो होता है जीरो। स्टैटिक Routing का ad value होता है वन, एक्सटर्नल बीजीपी का ad value twenty, internal BGP का ad value कितना होता है टू हंड्रेड, इंटरनल ईआईजीआरपी का ad value ninety, external EIGRP का ad value one seventy, IGRP का ad value हंड्रेड, ओएसपीएफ का ad value one one zero, ISIS का ad value one one five और रिप का ad value one twenty, ODR का ad value one sixty और अननोन का ad value होता है टू फाइव फाइव। देखो ये जो ad value मैंने आपको बताए हैं, ये जो क्वेश्चन है आपसे इंटरव्यू में जरूर पूछा जाएगा, इसको जरूर याद कर लेना कि ओएसपीएफ का ad value कितना होता है, रिप का ad value कितना होता है, आईएसआईएस का ad value कितना है, इंटरनल ईआईजीआरपी या external EIGRP, internal BGP, external BGP का ad value क्या होता है। ये हंड्रेड परसेंट आपसे पूछा जाएगा। ये तो कॉमन क्वेश्चन है ही उनके लिए जो इंटरव्यूअर होता है। अगर आप नेटवर्क पे इंटरव्यू देते हो CCNA लेवल पे, तो आपसे ad value तो जरूर पूछा जाएगा कि रिप का ad value कितना होता है, स्टैटिक Routing का ad value कितना होता है। सो ये एक जो क्वेश्चन है आपको इसमें से जरूर मिलेगा, तो आप अगर इनको याद कर लोगे तो आपका जो एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ से आपको मिल जाएगा और ये जरूर आपसे पूछा जाएगा हंड्रेड परसेंट। मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, मैंने जितने भी इंटरव्यू दिए हैं सबसे पहले मुझसे ad value तो पूछा ही पूछा गया है हर एक इंटरव्यू में कि रिप का ad value क्या होता है, ओएसपीएफ का ad value क्या होता है। तो ये आपको याद करना पड़ेगा कि किस Routing प्रोटोकॉल का कितना ad value है। ओके, बीजीपी आपको पता है, BGP stand for border gateway protocol, EIGRP stand for enhance interior gateway routing protocol, IGRP stand for interior gateway routing protocol, OSPF stand for open shortest path first, ISIS stand for intermediate system intermediate system, RIP stand for routing information protocol, ODR on demand routing. वैसे ये जो है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं, एक बार मैंने फिर से आपको बता दिया जिससे कि आपको ये चीजें याद हो जाएं, क्योंकि आपको फुल फॉर्म भी पता होना चाहिए कि बीजीपी स्टैंड फॉर क्या होता है, आईजीआरपी स्टैंड फॉर क्या होता है। ओके, सो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ad value को जानना कि ad value होता क्या है और किस Routing प्रोटोकॉल का कितना ad value होता है। ये आपसे इंटरव्यू में जरूर पूछा जाएगा।
सो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम मैट्रिक के ऊपर डिस्कस करेंगे, जैसे रिप का मैट्रिक क्या होता है, ओएसपीएफ का मैट्रिक क्या है, ईआईजीआरपी का मैट्रिक क्या है। लेकिन सबसे पहले ये समझते हैं मैट्रिक होता क्या है, क्या डिसाइड क्या करता है, क्या डिफाइन करता है। जैसे ad value को अभी हमने देखा था कि ad value हमारा क्या डिफाइन करता है, सेम मैट्रिक के ऊपर डिस्कस करेंगे कि मैट्रिक हमारा क्या डिफाइन करता है। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो में हम मैट्रिक के ऊपर डिस्कस करेंगे। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और सारी चीजें आपको क्लियर हुई होगी, और नहीं हुई है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो कि सर मुझे ये चीज समझ में नहीं आई है। ओके, सो आई होप ये वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर करें और जितना हो सके उतना शेयर करें, थोड़ी मेरी सी भी हेल्प कर दें। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार एंड बाय।